नमस्कार dear students, K L polytechnic की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। स्टूडेंट, ये लेक्चर इलेक्ट्रिकल फाइनल ईयर के लिए I M R E का लेक्चर होगा, जिसमें हम लोग पृथक्कारी का परीक्षण तक पढ़ चुके थे। आज हम लोग रिंगिंग परीक्षण, यानी इंग्लिश में कहते हैं रिंगिंग टेस्ट, इसके बारे में जानेंगे, जो कि पृथक्कारी से संबंधित ही है। यानी किससे संबंधित है? इंसुलेटर से ही संबंधित है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास शुरू करते हैं। पृथक्कारी में उत्पन्न दरारों की खोज के लिए पृथक्कारी को टंकार यानी रिंगिंग कर देखा जाता है। पृथक्कारी को प्रयोग में लेने से पहले इसके शेड पर रिंगिंग किया जाता है। इसी प्रकार इसी प्रकार का रिंगिंग समय समय पर पृथक्कारी के पोषण में भी करते हैं। जहां लाइन को पोषण के लिए बंद करना प्रयोगात्मक रूप से कठिन हो, वहां पृथक्कारी पर लाइव परीक्षण किया जाता है। पृथक्कारी की संरचना के समय इसकी टोपी और पिन का ध्यानपूर्वक निरीक्षण किया जाता है, ध्यानपूर्वक एकदम। और यदि इसकी संरचना में कहीं संदेह हो तो इसे टंकार कर संदेह को दूर करना चाहिए। कभी-कभी पृथक्कारी में त्रैज्य दरार, इंग्लिश में कहते हैं रेडियल क्रैक, होती है, इसकी टोपी के नीचे उत्पन्न हो जाती है। ये टोपी होती है, इस प्रकार से इधर इधर से क्रैक आ जाता है, ठीक है, जिसको रिंगिंग परीक्षण या लाइव परीक्षण में से नहीं खोजा जा सकता। इस पर दमक वोल्टेज से कम दबाव पर वोल्टेज प्रयुक्त करके दबाव परीक्षण किया जाता है या विद्युत रोधी परीक्षण द्वारा उपरोक्त दोष खोजा जा सकता है। पृथक्कारी का परीक्षण किसी परीक्षण सेट द्वारा निकाला जाता है। दरार रहित पृथक्कारी के प्रतिरोध का मान 1000 मेगा ओम से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, दो पृथक्कारी की इकट्ठी माला पर दमक वोल्टेज का केवल 35 परसेंट, कितना परसेंट? 35 परसेंट वोल्टेज इन पर प्रयुक्त करके और ग्रेडिंग डिस्क के द्वारा त्रैज्य दरार के दोष को खोजा जा सकता है। इस प्रकार इन परीक्षणों में त्रैज्य दरार दोष खोजा जा सकता है। दोषी टोपी और पिन या दरार आया दो माला का पृथक्कारी बिना फेल हुए साधारण वोल्टेज सहन कर लेता है, अतः हाई वोल्टेज परीक्षण इसमें नहीं करना चाहिए। लाइव टेस्ट साधारणतः छाछठ केवी और इससे उच्च लाइनों पर किया जाता है। 33 केवी पर लाइन पर भी जिसमें झूला पृथक्कारी लगे हों, यह परीक्षण करना उचित होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इतने टॉपिक को ही रिंगिंग परीक्षण कहा जाता है, टंकार परीक्षण, रिंगिंग परीक्षण आदि।
और यहाँ पर लाइव का अर्थ है धारा चालू रहे, यानी वोल्टेज उसमें चालू रहे तब टेस्टिंग होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब दूसरी हेडिंग है, देखिएगा, दूसरी हेडिंग है पृथक्कारी की सफाई करना, यानी क्लीनिंग ऑफ इंसुलेटर। ऐसे क्षेत्रों में जहां वर्ष भर समय समय पर वर्षा होती रहे, पृथक्कारी को साफ करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, परंतु उन क्षेत्रों में जहां वर्षा वर्ष में केवल कुछ महीनों में ही होती है, वहां पृथक्कारी को साफ करना अति आवश्यक हो जाता है। प्रदूषित क्षेत्रों में 33 केवी से उच्च वोल्टेज की लाइनों पर लगे पृथक्कारी यानी टोपी और पिन सहित साफ करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। जहां प्रदूषण बहुत अधिक हो, इसमें कम वोल्टेज की लाइनों में प्रयोग किए गए पृथक्कारी को भी साफ करना पड़ता है। सफाई समय अंतराल को निश्चित करना असंभव है, ये स्थानीय वातावरण और प्रदूषण पर निर्भर करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इतना टॉपिक आपका क्लियर हो रहा है। तो इनको साफ़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और यह जो है टोटली मौसम पे, प्रदूषण पे और एरिया के मौसम किस प्रकार से हैं उस पर निर्भर करता है। जहाँ साल भर बारिश होती रहती है रुक रुक के, जैसे मासिनराम, चेरापूंजी, ऐसी जगहों पे पृथक्कारी को साफ़ करना नहीं होता। क्यों? क्योंकि उस पर बारिश पड़ती रहती है, धूल मिट्टी के कण जो भी होते हैं अपने आप स्वतः साफ़ हो जाते हैं। अब ये स्थानीय वातावरण और प्रदूषण पर निर्भर करते हैं। प्रदूषण का सबसे खराब सर्दी का मौसम होता है। भारतवर्ष में वर्षा ऋतु के अतिरिक्त भी सर्दियों में साधारणतः तथा वर्षा हो जाती है, इसलिए औद्योगिक क्षेत्रों में पृथक्कारी पर प्रदूषण का भयानक प्रभाव नहीं होता है। वर्ष में एक बार यदि सफाई करनी ही है तो यह अक्टूबर या नवंबर में करनी चाहिए। पृथक्कारी की सफाई लाइन को चालू रखकर भी की जा सकती है। विद्युत उपसंस्थानों में जहां बहुत से पृथक्कारी साफ करने होते हैं, वहां पानी में सफाई की विधि अपनाई जाती है। पृथक्कारी पर पानी बौछार के रूप में डाला जाता है। खुले मैदानों में चालू संचरण लाइनों के पृथक्कारी को इस विधि से साफ करना बहुत कठिन हो जाता है। अतः लाइनों को बंद करके कपड़े या मुलायम ब्रश से पृथक्कारी को साफ किया जाता है घिस घिस के। इस विधि में बहुत समय लगता है, महंगी है और परिश्रम भी बहुत करना पड़ता है, क्योंकि ढेर सारे पोल्स होते हैं और सभी पोल्स में लगभग पृथक्कारी का प्रयोग किया जाता है, तो सभी पोल्स के पृथक्कारी को साफ़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो पृथक्कारी को साफ़ करने की एक नई विधि अमेरिका में खोजी गई है। बड़े टैंकों में पानी भरकर लाइनों के निकट ले जाया जाता है। टैंक में कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा दबाव उत्पन्न कर कर पृथक्कारी पर पानी की बौछार डाली जाती है। यह विधि लवण प्रदूषण के लिए ठीक हो सकती है, परंतु भारत में इस विधि का प्रचलन बिल्कुल नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था पृथक्कारी की सफाई करना, यानी मूल रूप से पृथक्कारी को पानी से ही साफ किया जाता है। ठीक है, अब आगे हम लोग पढ़ते हैं चालक का परीक्षण। तो स्टूडेंट्स, सिरोपरी लाइनों में विभिन्न प्रकार के चालक प्रयोग किए जाते हैं, जैसे तांबे का तार, एल्यूमिनियम का तार, लड़ी लड़ीदार चालक, जस्तीकृत इस्पात का तार, कैडमियम ताम्र चालक आदि। ठीक है, चालक सिरोपरी लाइनों का एक महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि चालक की सहायता से ही धारा एक जगह से दूसरे जगह बहती है। इसीलिए चालक पदार्थ एवं इसके परिक्षेत्र का चयन बहुत ही सावधानी पूर्वक करना चाहिए। अब इसमें चार प्रकार के गुण होते हैं जिनको देखा जाता है, जैसे उच्च विद्युत चालकता, दूसरा है नम्यता यानी फ्लेक्सिबिलिटी, तीसरा है निम्न प्रतिरोध ताप गुणांक और चौथा है कम मूल्य। ये चारों पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे, इसको एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। पहला पॉइंट क्या था, लिख देते हैं। पहला पॉइंट था उच्च विद्युत चालकता, पहला हो गया उच्च विद्युत चालकता। दूसरा पॉइंट हो गया नम्यता, फ्लेक्सिबिलिटी। ठीक है, तीसरा पॉइंट हो गया निम्न प्रतिरोध ताप गुणांक, यानी प्रतिरोध कम रहेगा तो धारा ज़्यादा बहेगी, प्रतिरोध ताप गुणांक। चौथा होता है कम मूल्य, चौथा क्या होता है, कम मूल्य। ठीक है, अब हम लोग समझते हैं जो चालक बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं, जैसे कि ताम्र चालक। बहुत पुराने समय से ताम्र यानी कापर विद्युत चालक की भांति प्रयोग किया जाता है। शिरोपरी लाइनों में कठोर तांबे के चालक बहुत ज़्यादा प्रयोग किए जाते हैं, क्योंकि इनकी तनन सामर्थ्य चालकता अन्य के सापेक्ष सबसे अधिक होती है। ताम्र चालक की अधिक आयु, जोड़ लगाने में सुगमता और स्क्रैप मूल्य अधिक होता है। पतला तार भी अधिक वायु भार को सहन कर सकता है, अतः तांबे के चालक के लिए खंभे भी कम व्यास के लगाने पड़ते हैं। दशमलव तीन दशमलव तीन एक दो पाँच वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर तीन एस डब्ल्यू जी तक ठोस चालक के रूप में प्रयोग करने को कुछ अभियंता श्रेष्ठ मानते हैं। छाछठ केवी तथा अन्य निम्न वोल्टेज वितरण लाइनों में तांबे के चालक प्रयोग किए जाते हैं। इसका मुख्य दुर्गुण यह है कि तांबे के तार वाली लाइनों का खिंचाव अपेक्षाकृत कम होता है, इसलिए इसमें अधिक झोल होता है। साधारण लाइनों में विस्तार कम होता है, इसलिए पृथक्कारी एवं खंभों की संख्या अधिक होती है। ऐसे उच्च वोल्टेज पर जिसमें कोरोना घटित हो सकता है, तांबे के तार का प्रयोग नहीं किया जाता। तांबे के कुछ गुण निम्न प्रकार हैं, जैसे तांबे का विशिष्ट घनत्व, विशिष्ट घनत्व आठ दशमलव आठ नौ, यंग मॉडुलस बारह हज़ार सात सौ किलोग्राम प्रति वर्ग मिलीमीटर, तनन सामर्थ्य टी चालीस किलोग्राम प्रति वर्ग मिलीमीटर, विशिष्ट प्रतिरोध रो एक दशमलव सात छः गुणे दस घाते माइनस आठ ओम मीटर और तापमान सॉरी प्रतिरोध ताप गुणांक अल्फा दशमलव जीरो जीरो चार दो छः प्रति डिग्री सेंटीग्रेड, रेखीय प्रसार गुणांक इसको भी अल्फा से ही प्रदर्शित करते हैं, सोलह दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस छः प्रति डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, भारतवर्ष में तांबा कम मात्रा में उपलब्ध होने के कारण तांबे के चालकों का प्रयोग बहुत ही सीमित किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे बढ़ते हैं और दूसरा होता है एल्यूमिनियम एलॉय। इसका प्रयोग बहुत ब्रॉडली किया जाता है। तांबे की कमी और इसका मूल्य अधिक होने के कारण एल्यूमिनियम मिश्र धातु के चालक उच्च वोल्टेज सिरोपरी लाइनों के लिए बनाए जाते हैं। बहुत सी मिश्र धातु इस कार्य के लिए उपलब्ध हैं, जैसे कि सिलमेलेक, एल्ड्रे। सिलमेलेक एक एल्यूमिनियम मिश्र धातु है जिसमें दशमलव पाँच प्रतिशत सिलिकॉन, दशमलव पाँच प्रतिशत एम जी तथा शेष एल्यूमिनियम होता है, यानी निन्यानवे परसेंट एल्यूमिनियम होता है। सिलिकॉन और मैग्नीशियम की उपरोक्त अल्प मात्रा मिलाने से इसमें जंग नहीं लगता। इसके विद्युत गुण लगभग शुद्ध एल्यूमिनियम जैसे ही होते हैं। सिलमेलेक मजबूत, बहुत स्थायी तथा भार में हल्का होता है। इसकी चालकता अपेक्षाकृत उच्च होती है। इस चालक का काफ़ी प्रचलन है। तो दशमलव पाँच प्रतिशत सिलमेलेक प्रयोग किया जाता है तथा दशमलव पाँच प्रतिशत एम जी यानी मैग्नीशियम प्रयोग किया जाता है। अगली हेडिंग है कैडमियम ताम्र चालक। कैडमियम ताम्र चालक क्या होता है? तांबे में दशमलव सात से दो प्रतिशत तक कैडमियम मिला देने से इसकी तनन सामर्थ्य पचास परसेंट तक बढ़ जाती है, परंतु इसकी चालकता लगभग पंद्रह परसेंट कम हो जाती है और इसका मूल्य भी अधिक होता है। यह बहुत दीर्घ पार्टी के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे कि किसी नदी या घाटी को पार करने के लिए लाइन में इसी चालक का प्रयोग करते हैं। कैडमियम तार चालक ठोस या लड़ीदार बनाए जा सकते हैं। ताम्र चालक की भांति इसका जोड़ बनाना सरल होता है और इस पर जंग नहीं लगते। इन चालकों में निम्न कोरोना का प्रभाव होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गए कैडमियम ताम्र चालक, इनका प्रयोग भी इंडिया में कम ही होता है।
जस्तीकृत इस्पात के चालक, कम विद्युत शक्ति के संचरण हेतु जस्तीकृत स्टील चालक अधिकतर देहाती क्षेत्रों में प्रयोग किए जाते हैं। इनका मूल्य कम तथा उच्च तनन सामर्थ्य होता है। इनकी चालकता ताम्र के सापेक्ष केवल तेरह परसेंट, इसका आंतरिक प्रतिरोध उच्च एवं भार धाराएँ और शैथिल्य हानियाँ भी अधिक होती हैं। इनकी आयु लगभग 16 वर्ष, औद्योगिक क्षेत्रों में 9 वर्ष होती है। प्रयोग जो है केवल ग्रामीण एरिया में भी ही किया जाता है क्योंकि इसमें धारा हानियाँ बहुत अधिक होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इतना हो गया आपका चालक चालक के बारे में। अब अगली हेडिंग आपकी रहेगी, देखिए रेलवे ट्रैक एवं उच्च वोल्टेज शक्ति लाइन। जैसा कि हम लोग जानते हैं रेलवे ट्रैक पर भी हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन wires का प्रयोग किया जाता है, तो उनके क्या गुण होते हैं और क्या-क्या सावधानियां होनी चाहिए वो देखना है। संचरण लाइन तात्क्षणिक ट्रिप के द्वारा सुरक्षित होनी चाहिए, अर्थात लाइन का तार टूटने पर रिले सर्किट ब्रेकर को तुरंत ऑफ करने में समर्थ होनी चाहिए। जहां लाइन ट्रैक को पार करे सिरोपरी लाइन के नीचे गार्ड तारों का जाल बिछा होना चाहिए। लाइन क्रॉस गार्ड तार ये होते हैं, जैसे ये तार गुजर रहा है उसके नीचे इस प्रकार से गार्ड तार होते हैं, जो कि अगर ये तार गिरे भी तो ये ट्रैक पे ना गिरकर किसी गार्ड वायरों पे गिरे। लाइन क्रॉस करने की संपूर्ण ड्राइंग रेलवे ऑफिसर को देनी चाहिए। लाइन क्रॉस करने के लिए रेलवे विभाग से लिखित अनुमति अनुमति प्राप्त करनी चाहिए और लाइन बन जाने पर तब तक इसे सप्लाई से संयोजित नहीं किया जाता जाना चाहिए और लाइन बन जाने पर तब तक इसे सप्लाई से नहीं जोड़ना चाहिए जब तक रेलवे इंजीनियर स्वयं इस स्थान का निरीक्षण न कर ले और लिखित अनुमति ना दे, क्योंकि इसमें रिस्क होता है स्टूडेंट्स। तीसरा पॉइंट है, रेलवे ट्रैक के बाहर दोनों ओर आलंब लगाए जाने चाहिए। इन दोनों ओर के खंभों की ऊंचाई खंभों के साधारण लंबाई से जिस पर लाइन बनाई गई है सात मीटर अधिक होनी चाहिए। यदि खंभा ट्रैक के निकट लगा हो तो इस पर तीन तरफ से बेस बना देना चाहिए ताकि खंभा कभी भी किसी भी हाल में ट्रैक पर ना गिरे। चौथा है, रेलवे क्रॉसिंग का डिजाइन भारतीय विद्युत नियम छिहत्तर के अनुरूप होना चाहिए और क्रॉसिंग पार्ट साधारण पार्ट पर केवल 80 परसेंट होना चाहिए। ट्रैक और सिरोपरी लाइन के मध्य क्रॉसिंग कोण 60 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। क्रॉसिंग के दोनों ओर भू प्लेट लगाई जानी चाहिए और भू प्रतिरोध 8 ओम से कम होना चाहिए। लाइन के आलंब तथा भू तार का संयोजन इस भू प्लेट से चार से पैंतालीस डब्ल्यू जी होना चाहिए और जीआई तार द्वारा किया जाना चाहिए। प्लेट भू संपर्क की सुरक्षा भारतीय विद्युत नियम के अनुसार की जाती है। फिर अगला छठा पॉइंट है, वाही तार पैंसठ डब्ल्यू जी से कम होने चाहिए और ये जस्तीकृत होना चाहिए। क्रॉस तार दस एक सौ पाँच डब्ल्यू जी से कम होना चाहिए। यदि तांबे का तार प्रयोग किया जाता है तो इसका साइज आठ एटी फाइव डब्ल्यू जी से कम होना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, ये एटी फाइव नहीं है, एट एस डब्ल्यू जी है, दस एस डब्ल्यू जी है, ये दस S W G eight S W G से कम होना चाहिए। चालकों के मध्य निर्बाधिता क्लियरेंस के लिए विभिन्न दूरियाँ रखी जाती हैं। जिस ट्रैक पर विद्युत लाइनें ना फैली हों निर्बाधिता कम होती है और एक ट्रैक पर इलेक्ट्रीफाइड हो यह दूरी अधिक होती है। विभिन्न वोल्टेज की लाइनों को क्रॉस करने के लिए तार और रेलवे ट्रैक के मुख्य न्यूनतम दूरी एक तालिका में दी गई है। यह तालिका देखिए, ये जैसे 11 केवी तक रहे तो 6.6 से 10 मीटर तक ट्रैक चौड़ा होता है और 6.3 से 8.6 मीटर तक अगर तंग ट्रैक है तो ये होना चाहिए। इसी प्रकार से सारे केवी वोल्टेज के लिए चौड़ा ट्रैक है और तंग ट्रैक की माप दी गई है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये आप लोग देख लीजिए। इसके बाद देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। खतरा प्लेट और कांटेदार ट्रैक तार ट्रैक के दोनों ओर खंभों पर लगे होने चाहिए। 11 केवी और कम वोल्टता की लाइनों को केबल द्वारा ज़मीन के नीचे से क्रॉस करना चाहिए। गार्ड वायर न लगे होने पर यॉक प्लेट के साथ स्ट्रेन इंसुलेटर प्रयोग किया जाना चाहिए। ऐसे ट्रैक पर जो इलेक्ट्रीफाइड हो या जिसके 25 केवी एसी पर इलेक्ट्रोफाइड होने की संभावना हो, ट्रैक और न्यूनतम दूरी अग्रलिखित तालिका बी में दिखाई गई है। यह तालिका देखिए स्टूडेंट्स, यह तालिका है। जैसे कि चौड़े मीटर एवं तंग ट्रैक के लिए न्यूनतम दूरी 11 केवी अगर रहे तो केबल द्वारा केबल द्वारा, इसी प्रकार से 33 केवी तो साढ़े बारह मीटर, साढ़े दस मीटर, इसी प्रकार से आगे बढ़ती जाती है। इस, इस तालिका को भी आप लोग नोट करेंगे। स्टूडेंट्स थोड़ा जल्दी जल्दी इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मैटर बहुत अधिक है और एक वीडियो में समाहित करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए आप लोग वीडियो को चाहें तो स्लो करके भी देख सकते हैं और या तो दो, दो से तीन बार देखेंगे, जिससे आपको डाउट सारा क्लियर हो जाएगा और जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाएँगी। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे देखिए। ग्यारह केवी और कम वोल्टता लाइनों के लिए केबल द्वारा ज़मीन के नीचे से क्रॉस करना चाहिए। गार्ड वायर न लगे होने पर योक प्लेट के साथ स्ट्रेन इंसुलेटर प्रयोग किया जाना चाहिए। ऐसे ट्रैक पर जो इलेक्ट्रोफाइड या जिसके 25 केवी एसी इलेक्ट्रीफाइड होने की संभावना है वो ट्रैक वो तालिका बी में दिखाया गया है।
अन्य वे सभी विधियाँ प्रयोग की जानी चाहिए जिसमें ट्रैक और लाइन के मध्य संपूर्ण सुरक्षा बनी रहे। यानी मिला जुला के कहने का यह अर्थ है कि रेलवे ट्रैक एवं उच्च वोल्टेज शक्ति लाइन का जो ट्रांसमिशन होता है उसमें सेफ्टी का हंड्रेड परसेंट मेज़रमेंट होना चाहिए। सेफ्टी में कोई भी कोताही नहीं होनी चाहिए क्योंकि इससे बहुत अधिक जान माल की हानि हो सकती है। Thanks thanks for watching students. इसके बाद हम लोग आगे का लेक्चर नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे। Thanks for watching.